हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं power plant engineering के यूनिट फर्स्ट के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, ये जो हमारी फर्स्ट यूनिट है थर्मल पावर प्लांट, और इस यूनिट के अंदर बहुत सारे सेक्शंस हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। और power plant engineering की एक खास बात रही है aktu के अंदर, क्वेश्चन जो एग्ज़ाम के अंदर आते हैं, कुछ क्वेश्चंस आउट ऑफ सिलेबस भी आते हैं, तो प्रिडिक्ट कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। बट फिर भी यूनिट फर्स्ट के अंदर जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं आपको बताऊंगा। मैंने 10 से 12 क्वेश्चंस निकाले हैं, इन्हीं क्वेश्चन में से एक ना एक क्वेश्चन आपको 110% ज़रूर देखने को मिलेगा आपके एग्ज़ाम के अंदर। तो आइए वन बाई वन हम लोग देखते हैं वो कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्ज़ाम में मिल सकते हैं। देखिए, नॉर्मल अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट पार्ट में यही दे रखा था कि रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज क्या होते हैं, नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज क्या होते हैं, और उन सब क्वेश्चंस के आंसर जनरली आप सभी को पता ही है, क्योंकि आपके पास इस, इस बार एक सब्जेक्ट भी है रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज, तो वहाँ पर आप लोग ऑलरेडी उसको पढ़ सकते हो। तो इसके सेकंड पार्ट से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यूनिट फर्स्ट का सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन वो यही है, discuss the various types of power plant. Various type of power plant, कितने टाइप के पावर प्लांट्स होते हैं उनके बारे में हमको बताना है। पहला क्वेश्चन हमारे पास ये हो गया। सेकंड क्वेश्चन की तरफ अगर हम बात करें तो हमको बताना है कि जो थर्मल पावर प्लांट होता है अपना, उसका जनरल लेआउट क्या होता है, किस तरीके से हम लोग कोयले का इस्तेमाल करके स्टीम जनरेट करने के बाद इलेक्ट्रिसिटी क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, तो उसके बारे में हमको बताना है क्या उसका जनरल लेआउट होता है, ठीक है, और उसको थोड़ा बहुत उसके पॉइंट वगैरह लिख के समझाना है हमको। ये आपका सेकंड क्वेश्चन हो गया। अगर मैं थर्ड क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करूँ तो थर्ड क्वेश्चन हमारे पास क्या है, देखो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Draw P V T S diagram of Rankine cycle. Rankine cycle की P V T S diagram draw करना है आपको। Derive expression for work done and efficiency of cycle. और रैंकाइन साइकिल की वर्क डन किस तरीके से हम लोग करते हैं, उसकी एफिशिएंसी क्या है। तो बेसिकली रैंकाइन साइकिल के ऊपर एक आपको न्यूमेरिकल या फिर एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा ही मिलेगा। और रैंकाइन साइकिल मैंने समझाई भी है आपको हाइड्रोलिक पावर प्लांट में, उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां जाकर देख सकते हो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारे पास, हमको बताना है कि रैंकाइन साइकिल और मॉडिफाइड रैंकाइन साइकिल, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है। ठीक है, पहले जो रैंकाइन साइकिल थी उसके बाद हमने उस कुछ उसमें मॉडिफाई मॉडिफिकेशन किए, तो उन दोनों साइकिल के बीच में क्या बताना है हमको, डिफरेंस बताना है। ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर न्यूमेरिकल भी पूछ लिया जाता है, वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अगर हम बढ़ें तो हमको बताना है draw the reheat regenerative Rankine cycle in thermal power plant with PVTS diagram. तो बेसिकली यहाँ पर यही बताया गया है, जो तुम्हारी रैंकाइन साइकिल होती है उसके अंदर हम लोग रीहीट क्यों करते हैं, है ना, रीहीट रीजनरेटिव किस तरीके से करते हैं वो सब आपको दिखाना है। उसके पीवी और टीएस डायग्राम बनाना है। पीवी टीएस डायग्राम जब नॉर्मल बनाते हो आप लोग रैंकाइन साइकिल के अंदर, तो वहाँ पर हम लोग जब रीहीट करेंगे, रीजनरेटिव करेंगे, तब पीवी टीएस डायग्राम हमारा किस तरीके से बनेगा वो आपको बताना है। और आपको बताना है उसके जितने भी फॉर्मूले होते हैं वो सारे फॉर्मूले आपको बताने हैं, ठीक है। तो आपको रैंकाइन साइकिल तो अच्छी तरीके से पढ़नी ही पढ़नी है। और जनरल लेआउट के Power Plant Engineering का जनरल लेआउट होता क्या है थर्मल पावर प्लांट का, वो आपको देख लेना है। चलिए नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो है हमारे पास बॉयलर्स को लेकर। दोस्तों देखो बॉयलर्स के ऊपर एक क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। बॉयलर क्या होते हैं, बॉयलर की माउंटिंग क्या होती है, बॉयलर की एसेसरीज़ क्या होती हैं, ठीक है, उन सब के ऊपर आपको देखने को क्वेश्चन मिल सकता है। यहाँ पर हमारे जो एग्ज़ाम है, हमारे जो फर्स्ट यूनिट है हमारी थर्मल पावर प्लांट, उसमें दो बॉयलर दे रखे हैं और ये दोनों क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम में आए भी हुए हैं। कौन-कौन से? एक तो आपको बेबकॉक विलकॉक्स बॉयलर और एक लंकाशायर बॉयलर, ये दो बॉयलर आपको दे रखे हैं, ठीक है। तो बेसिकली आपके क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है कि बॉयलर क्या होते हैं या फिर बॉयलर का क्या पर्पस होता है, और फिर ये दो बॉयलर दे दे दिए जाएंगे, इन दोनों बॉयलर के ऊपर आपको बताना होगा इनकी वर्किंग क्या होती है, इसकी कंस्ट्रक्शंस क्या होती हैं, ठीक है, इसके फीचर्स क्या-क्या होते हैं, ये सब आपको पूछ लिया जाएगा एग्जाम के अंदर। इस तरीके से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि फायर ट्यूब बॉयलर क्या होते हैं, वाटर ट्यूब बॉयलर क्या होते हैं, तो वो सब आपको याद रखना है। थोड़ा बहुत आपको बॉयलर के बारे में पढ़ना ही पड़ेगा। फिर देखो यहाँ पर ये भी पूछा जा रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन में कि सुपर क्रिटिकल बॉयलर और सुपर चार्ज बॉयलर के बीच में क्या डिफरेंस है, क्या समझते हो सुपर क्रिटिकल बॉयलर और सुपर चार्ज बॉयलर में, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हमारे पास क्वेश्चन ये है बॉयलर की माउंटिंग क्या-क्या होती हैं और एसेसरीज क्या होती हैं। माउंटिंग जैसे वाटर लेवल इंडिकेटर हम लोग बॉयलर के अंदर क्यों लगाते हैं, फीड चक वाल्व हम लोग क्यों लगाते हैं, है ना, फ्यूजेबल प्लग हम लोग क्यों लगाते हैं बॉयलर्स के अंदर, क्या इसका रोल होता है। ऐसे ही एसेसरीज़ की अगर हम बात करें तो इकोनोमाइज़र हम लोग क्यों लगाते हैं बॉयलर के अंदर, एयर प्री हीटर का इस्तेमाल क्यों करते हैं, सुपर हीटर का इस्तेमाल हम लोग क्यों करते हैं बॉयलर के अंदर बेसिकली। तो ये सब बॉयलर्स के ऊपर हो गया। तो बॉयलर में आपको क्या बताना है, फायर ट्यूब बॉयलर क्या होते हैं, वाटर ट्यूब बॉयलर क्या होते हैं, बॉयलर का क्या पर्पस होता है। दो बॉयलर के नाम आपको दे दिए हैं ऑलरेडी, लंकाशायर बॉयलर या फिर वेबकॉक विलकॉक्स बॉयलर, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है या फिर इन दोनों की वर्किंग, कंस्ट्रक्शन डायग्राम, ये सब आपसे पूछ लिया जा सकता है।
फिर हमारे पास नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आता है कंडेंसर के ऊपर कि कंडेंसर का फंक्शन क्या होता है और हमको बताना है कि different type of steam condenser होते कौन-कौन से हैं, ठीक है। फिर अगर हम बात करें, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, discuss the different type of cooling tower, explain with neat sketch. कि कूलिंग टावर होते क्या हैं, कौन-कौन से टाइप के कूलिंग टावर होते हैं, उसको डायग्राम के थ्रू आपको बताना है। What is the purpose of feed heating and reheating, explain with the help of neat sketch. यानी कि आपको बताना है फीड हीटिंग क्या होती है और रीहीटिंग हम लोग क्यों करते हैं, इसका पर्पस क्या होता है, क्यों करते हैं हम लोग, है ना, रीहीटिंग वगैरह। इसको आपको स्केच मतलब डायग्राम वगैरह बनाकर अच्छे से समझाना है आपको। फिर अगर आपके पास टाइम हो, है ना, तो एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वो है गवर्निंग के ऊपर। यहाँ पर स्टीम टरबाइन की गवर्निंग आपसे कभी-कभी पूछ ली जाती है कि थ्रॉटलिंग गवर्निंग के, कैस क्या होती है, नोजल गवर्निंग क्या होती है, इसका डायग्राम क्या होता है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, आप लोग पढ़ सकते हो। तो दोस्तों ये बारह क्वेश्चन आपके यूनिट फर्स्ट के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो इन बारह क्वेश्चंस को आप लोग ज़रूर पढ़ना। अगर आप चाहते हो इन बारह क्वेश्चंस के आंसर मैं आपको प्रोवाइड कराऊं तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी करें।